असलाम आलेकर में आपना वाइवा में बहुत जादा कुछते हैं कुछ इसके सर्जिकल प्रोसेजर्स हैं जिनका थोड़ा थोड़ा साइडिया होना जरूरी है एक बांदा पास एक अगर ऐसा हो कि आपका पूरा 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 रेक्टम है आपका लाइक में कोजें संब्स हैं यह सारा का सारा आपका बاج करके बाहरा आजे आपकी इनल ज़र्ज से ऐसे कारके यह हो जाते है और भाहर आपको इतना बड़ चोरी कि-टोलेंगा P념 बाहरा आजे हो इतना बड़ा करके पूरी इतना बड़ा गोला बाहर आजे italikum有 को सब मुछी नारेधों centered मुकोस सबने खांने तोफें नगिरी मऌसMस experience रचिमये के भी सब्स ही की ताइस सब ऒढ़न ने भी समय से स्बरिक्टक्राइए यदि हुए फिरें क는 आने डियरी यूर्टक्राइपė इसके सब्सक्रिय को सब तया समय पूरा रेक्टम बहार नहीं आता है पूरा रेक्टम तो 15 cm इन लाइन थे तो जब ऐसा हो गर जितना पूर्शन बहार आए और सिफ में गोज़ा आई जो आप लगाने पर अदिकी अब दिकाता है तो यह सब्गोल में बहुत अब यह उता हैं चटे इंफेंट में देवलप्न होता हैं अभी सबुछ ही डिवयलप नहीं होगा उता हूं कार्व नहीं होता है पीछे आप तो सेक्रम वाली जगह से इस तरह से है ऐसला इसंसे श्पाइन है नॉमल उप तो उन में रेक्टम का नीचे करके प्रिलाप्स हो जाना असान होता है और इंफेंट्स में बहुत ज्यादा हो जाते हैं और बच्चों में जिन में डाइरिया मसलसल रहते हैं और वो उसको ट्रीट नहीं किया जाता है या बहुत जदा अचानक से वेट लॉस हो उन में भी वड़ा कॉमन होता है तो यह इसके कॉमन कॉस्स बच्चों में होती है पार्शल थिक्नेस प्रिलाप्स करें इसकी ट्रीटमेंट में हमें करना होता है अगर थोड़ा से खास मुस्त आप पार्शल थे लाप्स कर जाता है तो अपने इजिटली अपने हाथों में टिशु पेपर पकड़के इसको वापस अंदर कर देने यह पोड़ा प्रियों को गाइड कर देते हैं इसके सब उकोजा में हम इंजेक्शन देंगें और इंजेक्शन होता है बिसकिरी स्कलरोजिंग इजेंट का इसे चीज़ होती है जो कि आपका एडेजिन बना देती है वाइटींग एसेप्टेक इंफ्लमेशन पर अंदर जयके तो हमारे पास अगर हम sclerosing agent सब में कोजली दे तो आपका सब भी कोजा और आपका muscle layer रापस में जुड़ जाती है वो sclerosing agent जातर आपका phenol with almond oil होता है ठीक है बच्चों में इससे काम चल जाता है अगर तब भी ढीक हो रहा तो पर हमें surgery करने पड़ती है अच्छा अब उसके बाद हमारे पास अगर यह वाला अगर बड़ों में हो जाते है पार्शल थिक्नस रोलापस तो बड़ों में पहले हम injection देदे sclerosing agent को फिर हम surgery की तरफ आदे मैं surgery आगे बताती हूं क्या होती है वहाला प्रिलापस हे जिसमें आपका रेक्टम की सारी layers बहर आजाएंगी और लैंज भी इसकी ज्यादा होगी ठीक है अगर आपकी रेक्टम में जो ये टोटल है तो वही पहले है ना बच्छों में ज्यादा गोजा सब में गोजा सब भी इस अब denim trop YouTube में आ आज आ और इसमें अगर आप फेल करते हुआए अपने थाम और इसके दर्मियान मेरे आपको फेल के होगे है तो आपको फ्रीम लीयरो और उर्फिल करते हैं आपको फिल ईती है is तो इसलिए आपको आपको बड़ाराम से मतल था है यह अर फुल थिकनेसट् сूड़ लाँ से अब इसमें इंटरसेप्शन में डिफरेंस करने के क्या तरीक है? इंटरसेप्शन में मत बहता है एक सेग्मेंट दूसरे सेग्मेंट के अंदर टैलिस्कोप हो गए आप खुछ सोचें कि मेरा एक ये लूप आफ बावल है मेरा ये लूप आफ बावल नॉर्मली होता है कि इसके अंदर गुछ जाते हैं सब्सक्राइब करें कि ऐसे अंदर गुछ गुछ जाते हैं एक दूसरे के अंदर गुछ गुछ गया है लेकिन इनके दरम्यान में अगर में अंगली डालना चाहूं सब्सक्राइब सब्सक्राइब में इक जाते हैं में में अंगली डालना चाहूं तो गुछ गुछ जाता है तो ऐसा ही होता है में उंदिः ज्वेल्स जाते हैं फ preset दीषुतियार smarter year को में अंदर डालता है फिर इसमें आपका होता क्यों है भी full thickness prolapse बच्चों में तो यह common नहीं जातर old age में common है सबसे जातर common होते है females में जो postpartum होती है post pregnancy pressure of pregnancy के वज़े से constipation के वज़ा से ठीक है और उसके इलावा फिर कुछ medications and antipsychotic on के वज़ा से हो जाते है अब treatment फुल thickness prolapse किया वो surgery है इसमें आपका सिफ injection कुछ नहीं करता है उसमें पहले दो तरह से हम जा सकते है या तो हम perennial region से surgery करते हैं या number region से या नहीं पेट से करते हैं abdominal region से basically उसके surgical approach number नहीं गलत लिखावा abdominal approach होती है उसमें जो perennial reason से होती है उसमें सबसे पहले पुराने जमाने में क्याद करते थे कि आप ना उसको वापिस भेज के अपनी जगा पर मतलब आप उसको digitally वापिस करते है रेक्टम को और इसके वाद आप anal कि नाल के गिड़ स्टिचेज लगा देते हैं ऐसे गोल दायरे में ठीक है जो anal वर्ज है उसके गिर्द बाहर की तरफ से उसके वज़ाए होती है कि ना anal वर्ज खुले सही तरह से और ना दुबार रेक्टम बाहर आए तो हम इस टेक्नीक को जहरे में रखते हैं यह स्टिचेज लगाते हैं उनको थार्ष स्टिचेज गहते हैं लेकिन उसकी वज़ाए से अनल स्टिचेज लगा दिया तो आपका स्टूल पास करने में डिफिकल्टी हो जाएगी तो वह बड़े मसले आज़े थे इसलिए आप यह प्रोसेजर बिल्कुल भी परफॉर्म नी किया जाता ता स्टेचेज वाला उसके बाद हमारे पास जोगली चीज़ होती है वो डिल्रॉमेज ऑपरेशन होती है इसमें हमने क्या करना होता है कि हम यह करते हैं कि हम म्युकोजा को एक्साइज करते हैं जो आपका रेक्टम सारा बाहर आया है उसके म्युकोजा को एक्साइज करते हैं उसको वापिस ले एक्साइज कर देते हैं, अब मेरे पस क्या बचा है, यह आपका ट्रांसफर्स कॉलन है, यह डिसेंडिंग कॉलन है, यह सिग्मोइड कॉलन है, ठीक है, और यहां पर से आपका रेक्टम ता जो के प्रोलाप्स करके बाहर गया था, आपने सारे रेक्टम को रिमूव किया, आ आपका डिसेंडिंग कॉलन बचा है, उसको आगे लाके डिरेटली आप अपने इनल किनाज से अनेस्टरमोस करते हैं, तो आप पीछ में से सिग्मोइड कॉलन और रेक्टम निकाल के कोलो एनल अनेस्टरमोस बना देते हैं, यह तीनों सरजरी उतनी ज़्यादा परफॉर् वेरच में आपका सबसे बहतर रिजर्ल में, तो आपके कहीं, चेह बहु Powell's, उसकी खूपरेशिर, पहले पहले जो पर विरुद करते हैं कि इसके पड़ी ही सैक्रम आपको बताइना जाहरादे की बढ़िय 아니라 आपकी एक मेश लेते हैं मेश एक जाली सी होती है उस जाली को एक एंड को आप सूचर करते हैं, सारे रेक्टरम के इर्थ-गेद सिर्फ उसके इंटिरियर वाल को छोड़ देते हैं रेक्टर्म अगर पूरा गोल है तो उसके इंटिर्य वॉल को छोड़ देंगे, बागी तीनेू साइडे को मेश को जाली को सूचर कर देंगे और पीछे से जाली को आप सूचर कर देंगे सेकरम के साथ तो आपने क्या किया किया कि आपने connection बना दिया एक mesh के जरिये between sacrum and rectum ताकि आप rectum नीचे जाए ना सके यह procedure बहुत ज्यादा किया जाता है हाथ सुर्पे हमारी setting में यह बहुत common avails operation जो ripesteins operation है उसमें भी आपने करना ऐसे ही होता है कि आप rectum को वापस लाएंगे अब्डॉमिन से जाएंगे, rectum को वापस लाएंगे और इसमें सिफ यह होता है कि आप directly rectum की posterior wall और sacrum को यह दरमयां में sutures लगाते हैं आप directly सपचने के एक चीज को सुई धागे से जोड़ देते हैं कि आप का rectum नीचे भाग रहा था और आपने इसको उपर किया और पीछे की तरफ से जोड़ दिया लेकिन इस पे sutures का तूटने का खत्रा और इसके जो कहते है इसके रिकरेंट्स होने का फ़तरा ज्यादा है as compared to well's operation जिसके आप mesh इस्तमाल करते हैं जो ज्यादा procedure फॉलो किया जाते है इन surgeries के नाम आपको आने चाहिए आपके MCQ में आती है किसे कोई मसला हुआ है you can ask me thank you